हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में वो सारी सारी अपडेट आपको देखने को मिल जाएगी। आप लोग अगर इस चैनल को सब्सक्राइब किए तो आपको कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको शिक्षा से रिलेटेड अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए होगी तो इसीलिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारी अपडेट सही तरीके से मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं UP triple S C PET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। आप यहां पर देख सकते हैं UP triple S C PET समूह गा की संपूर्ण Guide है ये, जिसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग हर एक चीज़ मिल जाएगी। और बाईस सौ से ज़्यादा यहाँ पर बहुविकल्पीय जो है महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। दो सॉल्व पेपर जो कि आपकी चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जो पेपर हुआ था उसके पहले और द्वितीय पाली में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है ये आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इसको डिजाइन किया गया है। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, बुक स्टोर पर भी मिल जाएगी। नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहां से भी आप इसको जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं Practice Set भी बेहतरीन तरीके का है और जो दोनों Practice Set हैं इसका जो है आपको एक्सप्लेनेशन भी सही से मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर स्क्रीन पर जो है दो बुक और दिख रही हैं, इन दोनों बुक को आप जो है मार्केट भी आप परचेज कर सकते हैं। ये भी जो है चक्षु पब्लिकेशन की है, बेस्ट बुक है, तो आप जाकर इनको ले लीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पर अपडेट देख लीजिए लेखपाल भर्ती परीक्षा को लेकर के डेली जो है कुछ नया ही मोड़ जो है निकल कर आता है। आज के भी न्यूज़पेपर में यहाँ पर निकल कर आई है कि नौ परीक्षार्थियों को हल कराया गया था पेपर। नकल माफिया रैकेट की जांच में खुलासा, तीन केंद्रों पर कराई गई नकल, पुलिस जो है करेगी पूछताछ। तीन दिन में पहले पकड़े गए नकल माफिया रैकेट ने नैनी में तीन केंद्रों पर कुल नौ परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए थे। यह उन, तीनों उन्हीं प्रबंधकों के कॉलेज हैं जिन्हें एसटीएफ ने गिरफ्तार किया। मामले की जांच पड़ताल में यह खुलासा हुआ है। इस खुलासे के बाद पुलिस उन परीक्षार्थियों से पूछताछ की भी तैयारी की है। सूत्रों का कहना है कि इस बाबत मुकदमावादी एसटीएफ के इंस्पेक्टर की ओर से नैनी पुलिस को जानकारी दी गई है। बताया गया कि जब गिरफ्तार तीनों अन्य कॉलेज प्रबंधकों से पूछताछ की गई थी तो उन्होंने अहम जानकारी दी थी। बताया था कि उन्होंने अपने कॉलेज में कुल नौ परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए हैं। गिरफ्तार किए गए रामप्रसाद इंटर कॉलेज चाका के प्रबंधक अनिल पांडे ने बताया कि उसने अपने केंद्र पर तीन परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए। इनमें मुकेश सिंह यादव, अंकित सिंह यादव और प्रदीप कुमार शामिल हैं। इसी तरह पकड़े गए शैल शिक्षा निकेतन कॉलेज के प्रबंधक पुनीत सिंह ने बताया कि उसके कॉलेज में चार परीक्षार्थियों को पास कराने का ठेका लिया गया था। उस, इनमें उसके साथ ही गिरफ्तार किया गया अभ्यर्थी मुलायम सिंह यादव भी शामिल था। तो कुल मिलाकर आप यहां पर देख रहे हो जो लोग पकड़े गए हैं अब वो कबूल रहे हैं कि हाँ भाई मैंने नकल करवाया है, मैंने पेपर सॉल्व कराया है। और आप देख सकते हो किस हिसाब से यहाँ पर स्कैम हुआ। डेली एक नया मोड़ जो है यहाँ पर निकल कर आ रहा है। यहाँ पर और भी बताया गया कि छह परीक्षार्थियों का विवरण जो है पुलिस जुटा रही है और यहाँ पर चीज़ें आप देख सकते हैं नकल हुई है। और इसी को लेकर के जो छात्र हैं जिन्होंने लेखपाल की परीक्षा दिया है, अब उनका सिर्फ एक सूत्रीय मांग है कि अब इस परीक्षा को निरस्त किया जाए और सिर्फ चार केंद्रों पर ही नहीं, तीन केंद्रों पर ही नहीं, हर एक जगह की परीक्षा अब इसको निरस्त किया जाए, नहीं तो फिर इसकी कटाप इतनी ज़्यादा चली जाएगी जितना लोगों ने सोचा भी नहीं होगा। ठीक है, तो अब उसकी मांग जो है यहाँ पर करना शुरू हो गई है।
अगली अपडेट है टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर के। यहाँ पर अपडेट आई है कि टीजीटी पीजीटी परीक्षा पर असमंजस में अभ्यर्थी अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के लिए प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक एवं प्रवक्ता संवर्ग भर्ती परीक्षा 2022 को लेकर असमंजस है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में कोई सदस्य नहीं होने के बावजूद टीजीटी पीजीटी के इकतालीस पदों के भर्ती विज्ञापन जून में जारी करने के बाद अब परीक्षा केंद्रों के संबंध में विवरण जुटा रहा है। कहा कि चयन बोर्ड के सचिव अंजना गोयल से मंगलवार को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो छात्र हैं वो परेशान हैं और इकतालीस पदों के भर्ती विज्ञापन जून में जारी हो गए थे और अब जो है परीक्षा केंद्रों के संबंध में विवरण जुटाया जा रहा है। तो इसके बारे में हमने बताया था, तेईस अगस्त को एक नोटिस भी जारी हुई थी जहां पर बारह शहरों बारह जिलों की जो है सेंटर के बारे में बात की जा रही है। तो फिलहाल काम तो इस पर चल रहा है, लेकिन काम में थोड़ी देरी इसलिए भी हो रही है क्योंकि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में अभी जो है सदस्य है नहीं, दस लोग जो वहाँ पर रिटायर हो गए हैं, यानी वहाँ पर कोई पद नहीं, उनकी नियुक्तियाँ पहले होनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ही परीक्षा हो पाएगी। तो काम तो चल रहा है, ऐसा नहीं काम नहीं है, लेकिन अभी तिथि न आने से छात्र जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान है क्योंकि लगभग दो से तीन महीना हो चुका है फॉर्म डाले हुए। अगली अपडेट है यूपी ट्रिपल एस सी से। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भरेगा पीडब्ल्यूडी में जेई के प्रमोशन के पद, बाबू से अवर अभियंता पद पर पदोन्नति के लिए चौरानवे रिक्तियां हैं। पीडब्ल्यूडी में अब पदोन्नति कोटे के अवर अभियंता के पद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से भरे जाएंगे। सपा शासन में इन पदोन्नतियों के सवालों के घेरे में आने से यह फैसला लिया गया है। इसके लिए वैध डिप्लोमाधारी लिपिकों के रिकॉर्ड की जांच कराई जा रही है। इस कोटे के कुल जो है चौरानवे पद रिक्त हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी से जेई के जो है प्रमोशन के पद यहाँ पर भरे जाएंगे। यहाँ पर संदीप कुमार जो कि विभागाध्यक्ष हैं पीडब्ल्यूडी के, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि लिपिक से जेई के प्रमोशन के पद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से भरने का निर्णय लिया है। ये प्रक्रिया जो है शीघ्र ही पूरी कर ली जाएगी। अगली अपडेट है कस्तूरबा विद्यालयों में, यहाँ पर बताया गया कस्तूरबा विद्यालयों में रिक्त पदों को भरने के निर्देश दे दिए गए हैं। यहाँ लिखा है कि महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने प्रदेश के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में रिक्त शिक्षणेतर कर्मियों के पदों को भरने के निर्देश दिए हैं। पूर्व में भी निर्देश दिए गए थे, लेकिन अब भी कई जिलों में पद खाली हैं। महानिदेशक ने सभी बीएसए को 20 सितंबर तक डीएम के अनुमोदन से रिक्त पदों को भरने की कार्रवाई पूरी करने को कहा है। चयन की कार्रवाई डीएम के निर्देशन में पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए कस्तूरबा में जो है शिक्षणेतर पद जितने हैं उनको भरा जाएगा। अगली अपडेट है यूपीपीएससी से। कुल मिलाकर आप ये समझ लीजिए कि इस चैनल पर हर एक छोटी से छोटी बड़ी सी बड़ी अपडेट आपको दे दी जाती है, किसी भी भर्ती से हो, यूपीपीएससी हो, यूपीएससी हो या फिर यूपी ट्रिपल एस सी हो, संघ लोक सेवा आयोग, कुछ भी हो, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, हर एक तरफ से यहाँ पर अपडेट मिल जाती है अगर आपकी न्यूज़पेपर में आई है तो। यहाँ लिखा है कि उत्तर कुंजी कटाव पर स्थिति स्पष्ट करे यूपीपीएससी। यूपीपीएससी की ओर से संशोधित उत्तर कुंजी कटाव एवं प्राप्तांक को लेकर स्थिति स्पष्ट न किए जाने से अभ्यर्थी परेशान है। वो चाहते हैं कि आयोग आवेदन प्रक्रिया के दौरान ही स्पष्ट कर दे कि संशोधित उत्तर कुंजी और कटाव अब कब जारी किए जाएंगे। आयोग पीसीएस 2018 से पहले तक अंतिम चयन परिणाम वाले दिन ही कटाव अंक जारी ही करता था, साथ ही संशोधित उत्तर कुंजी पहले जारी कर दी जाती, लेकिन अब अंतिम चयन परिणाम के बाद उत्तर कुंजी और कटाफ अंक जारी किए जा रहे हैं। आयोग यह सूचना तो पहले से दे रहा है कि उत्तर कुंजी और कटाफ अंक अंतिम चयन परिणाम के बाद जारी कर दिए जाएंगे, लेकिन इसके लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं होती है। तो कुल मिलाकर यहाँ जो छात्र हैं वो परेशान है कि जब हम फॉर्म भरते हैं उसी वक्त बता दिया जाए कि कब जो है हमारी उत्तर कुंजी आएगी, कब रिजल्ट आएगा, कब कट ऑफ आएगा, सब कुछ वहीं पर क्लियर कर दिया जाए। बताया तो यहाँ पर जाता है लेकिन तिथि उसकी नहीं बताई जाती है कि कब जो है यहाँ पर जारी होगा। अभ्यर्थियों को अंतिम चयन परिणाम जारी होने के एक साल बाद तक उत्तर कुंजी और कटाफ अंक के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। अभ्यर्थियों को इससे दो तरह से नुकसान हो रहे हैं। उत्तर कुंजी देर से जारी होने के कारण सवाल गलत होने की स्थिति में अभ्यर्थी मजबूत से अपना मजबूती से अपना दावा नहीं दे पा रहे हैं और अगली परीक्षा के लिए बेहतर ढंग से तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का आरोप है कि आयोग जानबूझकर देर से उत्तर कुंजी और कटाफ अंक जारी कर रहा है। तो आप देख लीजिए छात्र काफी ज्यादा परेशान है इसको लेकर के। अगली अपडेट है वो है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में धांधली का आरोप, आज होगी बैठक। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा में धांधली किए जाने के आरोप कुछ अभ्यर्थियों ने लगाए हैं। धांधली किए जाने के विरोध में शनिवार को डेलीगेशन में जनसंपर्क किया। आगे के आंदोलन की रणनीति तय करने के लिए रविवार को चंद्रशेखर आजाद पार्क में शाम चार बजे बैठक बुलाई गई है। इसके साथ ही इंटरनेट मीडिया पर भी विरोध में अभियान चलाया जा रहा है। जनसंपर्क के दौरान अभ्यर्थी सुनील मौर्य ने आरोप लगाया कि आयोग के विज्ञापन संख्या पचास का परिणाम बिना भ्रष्टाचार के संभव नहीं है, क्योंकि सौ प्रश्न का आयोग भी सही उत्तर नहीं दे पाता। राजनीति विज्ञान में आयोग द्वारा तीन प्रश्नों के उत्तर बदलने पर वही प्रश्न ही टॉपर के गलत होने संयोग नहीं हो सकता। तो कुल मिलाकर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनके सौ में सौ प्रश्न जो हैं सही हैं और छात्रों ने कहा कि इतना तो आप आयोग को भी बैठा दो तो वो भी गलतियां कर देगा, सौ में सौ प्रश्न नहीं सही करेगा। ठीक है, इन्होंने कहा कि तीन प्रश्न जो बाद में गलत बताए गए, टॉपर के सिर्फ वही तीन प्रश्न गलत हैं, बाकी के सारे प्रश्न सही हैं। छात्रों ने आरोप लगाया कि इसमें जो है धांधली हुई है, बहुत ज़्यादा धांधली हुई है। आज उसको लेकर के बैठक जो है यहाँ पर छात्र करने वाले हैं। तो फिलहाल आज की मॉर्निंग अपडेट में इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों को जरूर शेयर कर दें वीडियो को, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप जल्दी से चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।